दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं अब जो कंपटीशन है वो हर जगह पे बढ़ चुका है, चाहे नौकरी हो, चाहे अप्रेंटिस हो, चाहे कोई भी विभाग हो। रेलवे में अप्रेंटिस के दौरान ऐसे बच्चे भी जाते हैं, फॉर्म फिल करते हैं जिनकी 99% भी आती है। और यही हालत आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी कि मल्टीपल डिपार्टमेंट्स की कट ऑफ आप लोगों को नॉर्दर्न रेलवे की बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। नॉर्दर्न रेलवे का कल रिजल्ट आप लोगों के लिए आ गया है, कट ऑफ डिपार्टमेंट ने जारी कर दिया है, कॉल लेटर आप लोगों के जारी हो गए हैं। डिपार्टमेंट ने डेट भी आप लोगों को बता दी है कि कब आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। एक चीज़ और, जिन बच्चों का स्टेटस यहाँ पर जो भी दिखा रहा है वो आप लोग जितने भी हो कट ऑफ से ऊपर आपके मार्क्स आ रहे हैं, आप लोग प्रोविजनली सिलेक्टेड हो। आप यह मत समझना कि डिपार्टमेंट ने हमें हंड्रेड परसेंट सिलेक्ट कर लिया। जब आप लोगों का डीवी हो जाएगा और सही तरीके से आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर चले जाओगे तो आपका जो है यहाँ पर जो भी क्राइटेरिया आगे का वो सक्सेसफुली हो जाएगा। अब यहाँ पर कट ऑफ जो दी है, सबसे पहले दिल्ली की बात करते हैं। कारपेंटर आप लोग देख सकते हैं कितनी कट ऑफ है, आप लोगों को दिख जाएगी यूआर कैटेगरी की। और उसके बाद जो है कट ऑफ आप लोगों को एससी कैटेगरी की, उसके बाद कट ऑफ जो है आप लोगों की एसटी कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी। ये कट ऑफ जो है आप लोगों की कैसे कैलकुलेट हुई है, ये कट ऑफ डिपार्टमेंट ने जो है आप लोगों के टेंथ और आईटीआई के मार्क्स को जोड़कर और फिर जो है आप लोगों को कट ऑफ निकाल के दी है। पूरी कट ऑफ जानने के लिए आप लोग इसे दो से डिवाइड कर दो, आप लोगों को पता चल जाएगा कि आपकी कट ऑफ जो है कितनी यहाँ पर बनकर आ रही है। ये तो दिल्ली की है ट्रेड, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद ये लखनऊ है, उसके बाद जो है आप लोगों को और भी दिख जाएंगे यहाँ पर। लखनऊ के बाद आप लोगों को फिरोज़ाबाद दिख जाएगा और अम्बाला दिख जाएगा, उसके बाद मुरादाबाद है। मुरादाबाद में आपको यहाँ पर जो है बहुत कम कैटेगरी दिख रही है, लिस्ट बहुत कम दिख रहे हैं। और अगर हम आगे बढ़ें तो आगे जो है आप लोगों को यहाँ पर ये वेबसाइट है जिस पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कहाँ पर आपका जो है डेटा आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सत्रह दस दो हज़ार चौबीस से चौबीस दस दो हज़ार बीस के बीच में आप लोगों को जो है यहाँ पर डीवी के लिए बुलाया जाएगा। वह देखो मैं पढ़ देता हूँ, cut off and status status of all provisionally selected provisionally eligible candidate is now available. Date of document verification of shortlisted candidate has been fixed for सत्रह से चौबीस। Download e admit card available on RRC website. तो आप लोग जब वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं आ, अपनी ये जो चीज़ है इसे आप लोग जो है यहाँ पर से डाउनलोड कर लेना। ये देख रहे हैं आप, इसको आप लोग चेक करना और चेक करके यहाँ पर जो है इसी के अकॉर्डिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे इस पर क्लिक किया मैंने, मैं चले गया इस साइट पर, यहाँ पर आप लोगों को अपना डेटा डाल के आगे बढ़ जाना है। तो ये प्रोसेस है। डॉक्यूमेंट्स में अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है मुझे बता दो, मैं फिर आपके लिए डॉक्यूमेंट की वीडियो लेकर आ जाऊंगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगेंगे, ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो और आप लोग जो है सक्सेसफुली यहाँ पे डीवी करवा के आ सकें। लेकिन मुझे पता होना चाहिए कि आप लोग वहाँ पर जा रहे हैं डीवी के लिए, तभी आगे की अपडेट आपके साथ शेयर कर पाऊँगा। धन्यवाद।